स्वागत है दोस्तों Aspirant JUNCTION में। तो आज से हमारे चैनल का नाम जो है मथुरा JUNCTION स्क्वायर से हटाकर Aspirant JUNCTION रख दिया गया है, क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट जो कि हमारी वीडियो को देखते हैं अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने के लिए, उनकी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप अपने चैनल का नाम हटाकर मथुरा JUNCTION से Aspirant JUNCTION रख दें। तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पर हमने ये आज फैसला लिया है कि हम अपने चैनल का नाम Aspirant JUNCTION रखेंगे। तो आज हम एक नई वीडियो के साथ में आए हैं और वीडियो शुरू करने से पहले हम उन व्यूअर से रिक्वेस्ट करते हैं जिन्होंने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है,
So please sub
और वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को पक्का लाइक करें ताकि हमारे वीडियो को रीच बनी रहे। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आसाम और मिज़ोरम का border dispute क्या है, इनके बॉर्डर के ऊपर में विवाद क्या चल रहा है। तो इसी के ऊपर में आज एक न्यूज़ आई थी जिसके जिसके अंदर में छः Assam police पर्सनल जो हैं उनकी मृत्यु हो गई है, जो कि आसाम और मिज़ोरम बॉर्डर के ऊपर में फायरिंग हुई है काचर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। तो आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे, इस न्यूज़ को एनालिसिस करेंगे और ये border dispute इतना इंटेंस क्यों हो गया है, इतना क्यों बढ़ गया है। तो अगर आपको मैं मैप पे दिखा दूं तो ये ब्लू डॉट जो आप देख रहे हैं ये काचर डिस्ट्रिक्ट है जो कि आसाम के अंदर में है, और ये रेड डॉट जो आप देख रहे हैं ये वरेंगटे डिस्ट्रिक्ट है जो कि एक और डिस्प्यूटेड डिस्ट्रिक्ट है, लेकिन ये है मिज़ोरम के अंदर में। तो ये जो border dispute है इसके बीच जो है कॉलोनियल एरा से ही बो दिए गए थे, जो ब्रिटिश एरा था उसमें से ही इसके बीज बो दिए गए थे, क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है एक डिमार्केशन करती है। डिमार्केशन यानी कि बाउंड्री बनाती है दो एरिया की, और वो दो एरिया थे, एक तो लुशाई हिल्स और काचर प्लेन्स। तो काचर प्लेन्स को जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट प्लांटेशन के लिए यूज़ करना चाहती थी, और लुशाई हिल्स जो है इसको घर बना दिया गया जो मिज़ो एथनिसिटी के लोग थे। अब ये जो डिमार्केशन होता है ये होता है कंसल्टेशन के, जो कि मिज़ो के ट्राइबल चीफ से उनके कंसल्टेशन से, यानी उनकी सहकारिता इसके अंदर ली जाती है, उसके बाद में ये डिमार्केशन किया जाता है। तो जो काचर प्लेन्स है उसको ब्रिटिश गवर्नमेंट अपनी प्लांटेशन के लिए यूज़ करती है। जैसे कि आपको पता होगा कि नॉर्थ ईस्ट के अंदर में चाय और कॉफ़ी की खेती होती है, तो उस खेती के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट काचर प्लेन्स को यूज़ कर रही थी। लुशाई हिल्स को जो है मिज़ो एथनिसिटी का घर बना दिया जाता है। तो अगर मैं आपको मैप पे दिखा दूं कि लुशाई हिल्स कहाँ पर है मिज़ोरम के अंदर में, और काचर डिस्ट्रिक्ट का जैसे मैंने आपको पहले मैप दिखाया, तो ये जो आप रेड डॉट देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड के मैप में, ये है लुशाई हिल्स जो कि मिज़ोरम के अंदर में है, जहाँ पे मिज़ो के नेटिव लोग जो हैं, जो मिज़ो एथनिसिटी के लोग हैं वो रहते हैं। और ये जो राइट हैंड साइड में ब्लू डॉट आप देख रहे हैं ये है काचर डिस्ट्रिक्ट। इसके आसपास का जो प्लेन एरिया है वो है काचर प्लेन्स। अब ये जो बात होती है ये बात होती है 1875 की। अब उससे आगे एक और डेवलपमेंट होती है यहाँ पे। अब जो ये आसाम का जो एरिया था ये पूरा पहले बंगाल प्रोविंस के अंदर में आता था। तो एक लॉर्ड कुर्जन थे जो कि बंगाल प्रोविंस के गवर्नर थे, उन्होंने क्या किया कि बंगाल को डिवाइड करने का सोचा, उसको बाइफरकेट करने का सोचा। तो इन्होंने क्या किया, एक वेस्ट बंगाल बना दिया और एक बनाया ईस्ट बंगाल एंड असम। तो आज का जो प्रेजेंट डे बांग्लादेश आप देखते हैं, ये ईस्ट बंगाल के अंदर आता था और हमारा नॉर्थ ईस्ट का पूरा एरिया जो है ये आसाम के अंदर में आता था। लेकिन फिर क्या होता है कि ये जो बाइफर्केशन होता है ये एक्चुअली होता है एथनिसिटी के ऊपर में, क्योंकि जो वेस्ट बंगाल होता है उसके अंदर ज़्यादातर हिंदू लोग रहते थे और जो ईस्ट बंगाल होता है उसके अंदर ज़्यादातर मुस्लिम पॉपुलेशन थी। तो जो वेस्ट बंगाल के हिंदू पॉपुलेशन होती है वो इसके, इस डिसीजन के खिलाफ में आंदोलन करते हैं। 1906 से लेकर 1909 तक ये आंदोलन चलता है। तो इस आंदोलन में वो ये सोच के आंदोलन करते हैं कि इनको जो है डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के ऊपर में बांटा जा रहा है, क्योंकि पहले जो लोग एक प्रोविंस के अंदर रह रहे थे, एक गवर्नमेंट के अंदर रह रहे थे, अब वही लोग जो है एक अलग-अलग गवर्नमेंट के अंदर रहेंगे। तो इसको डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी का एक अहम मुद्दा मानते हुए लोगों ने इसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट किया। तो ये प्रोटेस्ट जो है सक्सेसफुल भी रही और 1911 में दोबारा से ये दोनों प्रोविंसेस को जोड़ दिया गया और ये किया गया लॉर्ड हार्डिंग द्वारा। तो लॉर्ड हार्डिंग ने जो है इन दोनों को आपस में जोड़ दिया। लेकिन इसके अंदर में एक फैसला ये लिया गया कि ये बंगाल के प्रोविंस के दोनों प्रोविंसेस को जोड़ तो दिया जाएगा, लेकिन ये जो आसाम का प्रोविंस हमने बनाया था, आसाम का एक अलग एरिया हमने बनाया था, इसको एक अलग प्रोविंस बना दिया जाएगा। तो ये डिसीजन जो है 1911 में लिया जाता है और इस 1911 के डिसीजन में एक और डिसीजन ये लिया जाता है कि जो पहले हमारी नेशनल कैपिटल कैलकाटा हुआ करती थी उसको हटाकर अब न्यू दिल्ली कर दिया जाएगा। और ये डिसीजन जो है किंग जॉर्ज फाइव जो थे इंग्लैंड के, उन्होंने लिया था। अब इसके अंदर एक और डेवलपमेंट होती है कि मणिपुर का जो प्रिंसली स्टेट होता है उसका भी डिमार्केशन किया जाता है 1933 के अंदर में। अब इसका जो डिमार्केशन होता है, मणिपुर की जो बाउंड्री लगती है वो लुशाई हिल्स से लगती है। अब लुशाई हिल्स के अंदर जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि ये मिज़ो एथनिसिटी के लोग इधर रहते थे, अब इसका कुछ हिस्सा वो मणिपुर के अंदर चले जाता है। तो जो मिज़ो एथनिसिटी के लोग होते हैं उनका घर तो लुशाई हिल्स ही होता है, तो उनका एरिया जो है कम हो जाता है। फिर उसके बाद में क्या होता है कि मणिपुर जो एक प्रिंसली स्टेट होता था, भारत आज़ाद हुआ 1947 के अंदर में, इसने मणिपुर स्टेट ने इंडिया में मिलने का फैसला किया, ये यूनियन ऑफ इंडिया का पार्ट बना। फिर इस, ये पूरा जो आसाम का प्रोविंस है ये एक स्टेट की तरह एक्ट करता है। इसमें से ही पूरे छः स्टेट्स निकले के बने हुए हैं, जिसमें से 1963 में पहला स्टेट इसमें से बना जो कि नागालैंड था। उसके बाद में इसमें एक और डेवलपमेंट होती है जिसमें अरुणाचल प्रदेश और मिज़ोरम को यूनियन टेरिटरी बना दिया जाता है 1972 में। और इसी 1972 के अंदर मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय को स्टेटहुड दे दिया जाता है, उनको स्टेट बना दिया जाता है आसाम में से निकाल के।
फिर एक डेवलपमेंट होती है 1987 में, जिसमें मिज़ोरम और अरुणाचल प्रदेश को भी स्टेटहुड दे दिया जाता है। अब इसी के अंदर में मिज़ोरम जो होता है, इसको जो इसका डिमार्केशन होता है वो होता है 1933 के डिमार्केशन के ऊपर में, जिसको कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने किया था मणिपुर के डिमार्केशन के लिए। अब इसमें ही एक कैच है। अब वो कैच ये है कि मिज़ोरम की जो गवर्नमेंट है वो कहती है कि हम जो है 1875 का जो डिमार्केशन था as per Bengal Eastern Frontier Regulation of 1873, जिसको कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने किया था, हम मानेंगे उसको, क्योंकि उसके अंदर में लुशाई हिल्स का काफ़ी पार्ट मिज़ोरम के पास में है। लेकिन आसाम की गवर्नमेंट जो है वो ये कहती है कि हम 1875 का डिमार्केशन नहीं मानेंगे, क्योंकि वो पुराना डिमार्केशन है, उसके बाद एक और डिमार्केशन हो गया जो कि 1933 के अंदर हुआ है। तो आसाम की गवर्नमेंट जो है वो मानती है 1933 के डिमार्केशन को, जिसमें से जो लुशाई हिल्स का कुछ एरिया है वो मणिपुर के पास में है और काचर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में कुछ ऐसा एरिया है जो कि मिज़ो स्पीकिंग लोगों का है, वो आसाम के पास में है। तो उसी की वजह से जो है अभी इसके अंदर कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। आसाम कहती है, आसाम की गवर्नमेंट कहती है कि ये एरिया सारा हमारा है, ये हमारे पास ही रहेगा, और वहीं पर जो है मिज़ोरम की गवर्नमेंट कहती है कि नहीं, ये बिल्कुल गलत है और जो मिज़ो स्पीकिंग डिस्ट्रिक्ट हैं जो आसाम के पास में है उसको हमें दे देना चाहिए, हमारे पास उसको रखना चाहिए। तो ये घटना जो हुई है बॉर्डर के ऊपर में मिज़ोरम और आसाम के, ऐसा नहीं है कि ये पहली बार ही हुई है, इससे पहले भी ये घटना हो चुकी है, जिसमें 2018 के अंदर मिज़ो एथनिसिटी के कुछ लोग जो हैं, जो डिस्प्यूटेड एरिया है बॉर्डर के ऊपर में, उसमें अपने कुछ घर बसाना चालू करते हैं। तो उसके बीच में ही आसाम की पुलिस जो है उनको वहाँ से हटाती है और इसी बीच में 50 लोग घायल हो जाते हैं, जिसमें जर्नलिस्ट भी शामिल होते हैं। फिर 2019 के अंदर में दोनों स्टेट जो है आपस में मिलते हैं और वो कहते हैं कि हम स्टेटस को मेंटेन करेंगे। स्टेटस को होता है कि जैसे थे, जैसा अभी तक चलता हुआ आया है, हम वैसा ही करेंगे, ना आप हमारे डिस्ट्रिक्ट में आइए ना हम आपके डिस्ट्रिक्ट में आएंगे। फिर 2020 में भी एक ऐसा सिचुएशन बन जाती है जिसमें नेशनल हाईवे 306 जो कि मिज़ोरम की लाइफलाइन है, मिज़ोरम को कनेक्ट करती है आउटर इंडिया से, उसको 12 दिन के लिए बंद कर दिया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि ये इंसिडेंट पहली बार हुआ है, ये इंसिडेंट पहले भी हो चुका है। तो इसके ऊपर में अब दोनों गवर्नमेंट जो है एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही हैं, जिसमें जो दोनों सीएम हैं, आसाम के सीएम हेमंता बिस्वा जी और मिज़ोरम के सीएम जोराम थंगबा जी, दोनों ने अपने अपने रिप्लाई दिए हैं, दोनों एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। जिसमें पहले आपको मैं हेमंता बिस्वा जी जो हैं इनका एक रिप्लाई दिखा देता हूं, जिसको कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दिया है। तो ये अपने रिप्लाई में यही कह रहे हैं कि आसाम जो है कोई revenge में कोई बदला लेने की भावना नहीं रखता है, हम तो एक बड़े भाई का रोल अदा कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मैंने कोई ऐसा ऑर्डर नहीं दिया है कि जो निहत्थे लोग हैं, जो सिविलियंस हैं, उसके ऊपर में फायरिंग करो और उन्हें मारो।
Assam doesn't believe in this economic blockade on all. Assam doesn't believe in taking revenge. Only thing that whatever may be the provocation, will be there. Will not give our land. But beyond that, we have no fight with Mizo people. Why we We should have fight. We have, we have no date. This is not a fight between Assamese Mizo, uh, Bengali Mizo, Muslim Mizo, Hindu Mizo.
मेरी कोई बोल रहे हैं कि मेरी किसी के साथ में इतनी फाइट नहीं है, लेकिन ये कि ये भी कह रहे हैं कि जो मेरे फॉरेस्ट हैं, जो मेरा फॉरेस्ट लैंड है, जो आसाम का फॉरेस्ट लैंड है, वो इसको छोड़ने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है।
This is not that fight. This is a fight for protecting our forest. I cannot ask my police that fire on innocent people. Children will die, ladies will die.
वहीं जो मिज़ोरम के सीएम हैं जोरमथंगबा जी, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर अमित शाह जी जो हमारे होम मिनिस्टर हैं उनसे लिखा कि ये सब चीज़ जो चल रही है बॉर्डर के ऊपर में, इसको तुरंत ही बंद किया जाना चाहिए। जैसा कि आपको पता होगा, कुछ दिन पहले होम मिनिस्टर अमित शाह जी जो हैं वो नॉर्थ ईस्ट के सभी सीएम से मिल के आए हैं, क्योंकि ये नॉर्थ ईस्ट के ज़्यादातर स्टेट्स में बॉर्डर का डिस्प्यूट चल रहा है। उसी डिस्प्यूट के चलते ही होम मिनिस्टर जो हैं वहाँ पर गए थे इसी चीज़ को सेटल कराने के लिए। तो जोरमथंगबा जी जो हैं, इन्होंने भी अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया था, उसको मैं यहाँ पे शेयर नहीं कर सकता हूँ। तो ये था आसाम और मिज़ोरम का border dispute, और मेरे हिसाब से इस border dispute को सुलझाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बेकसूर लोगों की मौत हो रही है इसके अंदर में। तो इसको सुलझाने के लिए मेरे हिसाब से तो मेरा सजेशन तो यही है कि मिज़ोरम की जो मिज़ो स्पीकिंग पॉपुलेशन है उसको मिज़ोरम में जोड़ना चाहिए। अब लेकिन देखना ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे रिएक्ट करती है और जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो जो वहाँ के लोग हैं, वहाँ के रहने वाले जो लोग हैं वो कैसे रिएक्ट करते हैं इस चीज़ के ऊपर में, और आगे इसके अंदर क्या डेवलपमेंट होती हैं। तो जैसे ही कुछ और डेवलपमेंट होती हैं उसके ऊपर में मैं आपको इन्फॉर्म करते रहूँगा। तो बने रहिए मेरे चैनल पर, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।